तो स्वागत है सभी साथियों का एक बार पुनः राजस्थान के सबसे लोकप्रिय चैनल Study Exam Academy पर। चैनल पर नए हो तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट इसी चैनल पर आपको देखने को मिलती है। तो जैसे कि साथियों, आप सभी को पता है कि Rajajasthan CHO का रिजल्ट जारी हो चुका है। जिन भी मित्रों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है उन सभी को बहुत बहुत बधाई, और जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनके लिए भी हम आज इस वीडियो में डिटेल से बात करने वाले हैं कि कितनी आखिर कट ऑफ रही है, क्या इसके अंदर वो वेटिंग लिस्ट भी जारी होगी या नहीं होगी, और यहाँ पर जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको किन किन डॉक्यूमेंट्स को रेडी रखना है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। तो मैं पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। सबसे पहले आपको जीएनएम की या बीएससी नर्सिंग फर्स्ट ईयर की जो मार्कशीट है उसको यहाँ पर आपको तैयार रखना है। दूसरी बात हम करें तो जिन भी मित्रों के पास जीएनएम, बीएससी नर्सिंग यानी सेकेंड ईयर की मार्कशीट है उसको यहाँ पर रेडी करना करना है। नंबर तीन पर आपको जीएनएम, बीएससी नर्सिंग थर्ड ईयर की जो मार्कशीट है उसको आपको तैयार रखना है। नंबर चार पर बीएससी नर्सिंग चार ईयर की जो मार्कशीट है उसको आपको यहाँ पर रेडी रखना है, तैयार रखना है। यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपको इंटर्नशिप की मार्कशीट उसको भी यहाँ पर आपको तैयार रखना है। नंबर छः पर हम बात करें तो आपको इसके साथ में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ऑफ राजस्थान का यहाँ पर आपको तैयार रखना है। नंबर सेवन पर हम बात करें तो आपके पास डिप्लोमा है जो भी जीएनएम का है, डिग्री सर्टिफिकेट, बीएससी नर्सिंग की जो भी डिग्री वगैरह है उसको आपको यहाँ पर तैयार रखना है। और इन सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखना है और उसके साथ में सभी डॉक्यूमेंट्स की दो दो फोटोकॉपीज आपके पास जीरोक्स इसकी होना ज़रूरी है। इसके अलावा हम बात करें तो राजस्थान का आपके पास मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए ता, ताकि आप किसी भी कैटेगरी से हो तो आपके पास राजस्थान का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, जिसके पास नहीं है बनवा लेना। इसके अलावा जो भी कैंडिडेट यहाँ पर ओबीसी, एससी और एसटी के हैं उनके पास जाति प्रमाण पत्र होना जरूरी है। आपके पास जिस भी आप कास्ट हैं वो आपका जाति प्रमाण पत्र आपको बनाना है। जाति प्रमाण पत्र ज़्यादा पुराना आपका छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। आपके पास यदि नहीं है तो आप नया बनवा लेना, अभी समय है आपके पास। आगे हम यदि बात करें तो आपके पास जाति प्रमाण पत्र राजस्थान का मैंने बता दिया। इसके अलावा यदि किसी ने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट यानी ईडब्ल्यूएस से फॉर्म अप्लाई किया तो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। यदि कोई स्टूडेंट्स जिन्होंने स्पोर्ट्स से फॉर्म अप्लाई किया है, स्पोर्ट्स कैटेगरी का है, तो आपके पास स्पोर्ट्स का प्रमाण पत्र होना जरूरी है। आगे हम बात करें यदि कोई विधवा वगैरह है तो उनका यहाँ पर सर्टिफिकेट होना आवश्यक है, उसकी तो आपके पास दो फोटोकॉपी होना चाहिए। इसके साथ में पीएचडब्ल्यू का सर्टिफिकेट भी आपके पास होना अति आवश्यक है। और इसके अलावा यहाँ पर दसवीं की जो मार्कशीट है, बारहवीं की जो मार्कशीट है वो भी आपके पास होना अनिवार्य है। दसवीं और बारह की बारहवीं की आपकी जो मार्कशीट है ओरिजिनल और उसके साथ में उसकी जो जीरोक्स है वो भी आपके पास होना आवश्यक है। इसके अलावा हम बात करें तो फॉर्म में यदि कोई आपके मिस्टेक हो गई है तो आपको नया एफिडेविट बनाना है। जो अभी आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा तभी आपको अभी आपको ये बनवा लेना है जो अभी फॉर्म में आपके पहले मिस्टेक वगैरह हो गई है। इसके अलावा जो आपका एडमिट कार्ड है वो एडमिट कार्ड भी होना आवश्यक है, एडमिट कार्ड आप तैयार रख लेना। इसके अलावा जो आपने फॉर्म भरा था तो वो फॉर्म भी आपके पास होना आवश्यक है, इस फॉर्म को भी आप रेडी रख लेना। इसके साथ में ही आपका जो आधार कार्ड है, आपका जो आधार कार्ड है वो आधार कार्ड भी आपको तैयार कर लेना है। अधिक आधार कार्ड में यदि जन्म डेट में या नाम में कोई मिस्टेक है तो उसको भी आप अभी तैयार करवा लेना, समय आपके पास। आधार कार्ड को आप रेडी रखना और साम साथ में इसकी जीरोक्स वगैरह भी होनी चाहिए। तो आपके समझ में आ चुका होगा क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको रखना है। दसवीं की, बारहवीं की मार्कशीट, आधार कार्ड, इसके साथ में आपका पैन कार्ड वगैरह है तो भी चल जाएगा, यदि नहीं भी है तो भी आपका चल जाएगा यदि आधार कार्ड है आपके पास। और इसके अलावा जाति, मूल निवास प्रमाण पत्र वगैरह, और आपके साथ में इसी के साथ में आपका जो विवाहित या अविवाहित का जो सर्टिफिकेट है, अविवाहित या विवाहित हो तो आपका विवाहित या अविवाहित का सर्टिफिकेट होना आवश्यक है। इसके अलावा आपका जो चरित्र प्रमाण पत्र है, चरित्र प्रमाण पत्र भी आप बनवा लेना सरपंच वगैरह से, आपका चरित्र प्रमाण पत्र भी होना जरूरी है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो के माध्यम से। आप और बता देता हूँ मैं, आपके पास चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए, पहले बता चुका हूँ। इसके साथ में आपके पास फोटो होना जरूरी है, जो आपने फॉर्म भरी थी सेम उसी कैटेगरी की या लेटेस्ट न्यू फोटो आपके पास होना ज़रूरी है। और आधार कार्ड में यदि कोई मिस्टेक है तो आपके अंदर आप उसके अंदर सुधार करवा सकते हैं। तो आई होप इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पर कितने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखना है। और यदि हम बात करें कट ऑफ की, तो कट ऑफ का यहाँ पर कोई आपको अंदाज़ा नहीं है। यदि किसी मित्र को पता है आपके कितने नंबर आ रहे हैं, यदि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है और कितने नंबर आपके आए हैं कि आपका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, तो नीचे कमेंट करके आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई डाउट रह गया तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, नीचे लिंक दिया हुआ, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर हमारे व्हाट्सएप नंबर मिल जाएंगे, वहाँ से आप संपर्क कर सकते हैं।